Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ guthe Hue Aate से बने हुए बहुत ही टेस्टी मज़ेदार नाश्ते की recipe. अगर आपने एक बार इस नाश्ते को बना के ट्राई किया ना तो यकीन मानिए आप हमेशा ही आटा को बचाना चाहेंगे। दस मिनट में ही बनके तैयार हो जाएगी और इसे घर के ही रखे कुछ सामान से बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस को ऑन करके कढ़ाई चढ़ाई है। कढ़ाई में हमने एक चम्मच के करीब तेल डाला है। तेल में अब हम आधा चम्मच जीरा डालेंगे। तो जीरा को हमने कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। साथ में यहाँ पे मैंने दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है। मिर्च आप अपने हिसाब से रखिए जैसा आपको तीखा पसंद हो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्याज को पहले एक से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे मीडियम आंच पर। तो प्याज को बहुत ही ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, मीडियम आंच पर ही हमें एक से दो मिनट के लिए फ्राई करना है। अब हम इसमें एक टमाटर डालेंगे। तो टमाटर को भी हमने बारीक से कट कर लिया है। इसे हल्का सा चला लेते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि ना टमाटर ना जल्दी से गल जाए और ये सॉफ्ट हो जाए। तो इसे हम फ्राई करेंगे। तो इसे हमें चलाते हुए दो मिनट के लिए फ्राई करना है ताकि टमाटर और प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए हमने इसे दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें आलू डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच उबले हुए आलू लिया है जिसे हमने कद्दूकस कर लिया है। तो इसे ग्रेट करके ही डालें ताकि इसमें बड़े टुकड़े ना रहे। तो इसे भी हमें अच्छे से प्याज के साथ मिक्स करना है। तो आलू को चलाते हुए प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर लिया है। अब हम इसमें आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे। यहाँ पे मैंने आधी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर लिया है और थोड़ा सा हमने यहाँ पे काला, काली मिर्च पाउडर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डालेंगे और फिर से हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद ना इसे दो मिनट के लिए फ्राई करना है ताकि मसाले का जो कच्चापन है ना वो चला जाए। तो इसे ऐसे ही चलाते हुए दो मिनट के लिए फ्राई कर लीजिए। तो ध्यान रहे इसे गैस को मीडियम रखें और मीडियम आंच पर ही इसे फ्राई करें। तो ये देखिए हमने इसे दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लिया है। इसमें बहुत ही अच्छा सा कलर भी आ गया है। तो अब हम इसमें थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। तो बारीक से मैंने यहाँ पे धनिया पत्ती कट करके डाला है। फिर से इसे मिक्स कर लेते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे।
तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं साइड में। यहाँ पे मैंने दूसरे बाउल में दो चम्मच के करीब आटा लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक डालिए। अब हम इसमें आधी चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे, इससे ना इसका कलर भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी। साथ में यहाँ पे मैंने थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती ली है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और बैटर को बना के तैयार करेंगे। तो ध्यान रहे इकट्ठा एक साथ पानी ना डालें, थोड़ा थोड़ा पानी डालें और इसमें कोई भी लम्स ना बचे, इसका हमें ध्यान रखना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने बैटर को बना के तैयार कर लिया है। तो बैटर हमारा बन के तैयार है। अब हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे मैंने सुबह जो नाश्ता बनाया था ना, तो थोड़ा सा मेरा आटा बच गया था, तो इसे हम नाश्ते में यूज करेंगे। अगर आपके पास आटा बचा हुआ ना हो तो आप तुरंत ही गूंद के ले सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी सी मैंने लोई तोड़ी है, तो जैसे रोटी बनाते हैं ना उससे थोड़ा सा बड़ा लोई लेना है हमें। और फिर हम इसे अच्छे से बेलेंगे। तो सूखा आटा लगा के इसे हम गोल बेल लेते हैं। बस जैसे रोटी बेलते हैं वैसे ही हमें बेलना है। तो ये देखिए रोटी बना के हमने तैयार कर लिया है। तो इसे थोड़ा पतला ही रखें, ज़्यादा मोटा ना रखें। अब हम क्या करेंगे, इसमें कट लगाएंगे। तो कोई भी आप ग्लास कटोरी ले सकते हैं इस तरह का, जिससे ये आसानी से कट हो। तो ऐसे ही हम रोटी में कट लगा देंगे। तो यहाँ पे मैंने टोटल इसमें चार पीस निकाला है। तो इसका एक्स्ट्रा जो आटा है ना उसे हम निकाल लेते हैं, इसे हम बाद में यूज कर लेंगे। तो सारे आटे को हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह का मिलेगा हमें। तो अब हम क्या करेंगे, हमने जो आलू वाला स्टफिंग बना के तैयार किया था ना, एक एक चम्मच स्टफिंग उठाना है और इसके ऊपर ऐसे रखना है। तो ऐसे एक एक चम्मच स्टफिंग उठाते जाइए और इस पर रखते जाइए। तो अब हम क्या करेंगे, एक साइड से ऐसे उठाएंगे और दूसरी साइड ऐसे हल्का सा प्रेस करते हुए इस पे हम चिपका देंगे। तो ऐसे हमें सारे नाश्ते को बना के तैयार करना है। तो ऐसे ही एक साइड से ऐसे उठाइए, बीच में आलू वाला रोल को दबा के ऐसे चिपका दीजिए। तो ये देखिए, अगर ये लगे ना कि ये अच्छे से नहीं चिपकाए तो हाथ से ऐसे कर चिपका सकते हैं इसे।
तो जैसे मैं बना रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही नाश्ते को बना के तैयार करना है। तो इसे अच्छे से प्रेस करके इसे दबा दीजिए ताकि फ्राई होने के टाइम ना ये खुले ना। तो इसी तरह से हमें बहुत सारा नाश्ता बना के तैयार कर लेना है। तो अब हम फ्राई करेंगे तो चलते हैं गैस की तरफ़। तो यहाँ पे मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छा सा गर्म हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमने बैटर बना के रखा था ना, उसे हल्का सा पहले मिक्स कर लेंगे। फिर एक एक करके नाश्ते को इसमें डीप करेंगे और फिर तेल में डालेंगे। तो सावधानी से डालें। तो ऐसे एक एक नाश्ते को उठाते जाइए, बैटर में डीप करते जाइए और इसे ऐसे तेल में डालते जाइए। तो तेल में एक बार में जितना नाश्ता आएगा उतना नाश्ता में डालना है। और फिर एक साइड से दो मिनट के लिए पहले सेक लेंगे। तो ये देखिए नीचे से कलर चेंज हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे पलट देंगे। तो एक एक करके नाश्ते को हम पलट देते हैं। और फिर दूसरी साइड से भी हमें दो मिनट के लिए मीडियम आंच पर ही फ्राई करना है। तो ध्यान रहे गैस को मीडियम ही रखें, तेज़ आंच पे फ्राई ना करें, नहीं तो ऊपर से जल जाएगा और नीचे से कच्चा रह जाएगा। तो इसे ऐसे एक से दो बार उलट पुलट के अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए नाश्ते में बहुत अच्छा सा कलर आ गया। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक करके प्लेट में निकाल लेंगे। तो सारे नाश्ते को ऐसे एक एक करके प्लेट में निकाल लीजिए और बचे हुए नाश्ते को हमें ऐसे फ्राई कर लेना है दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो गर्मा गर्म नाश्ता बनके तैयार है। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ। आप इसे अपने फैमिली फ्रेंड में भी शेयर कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।